आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में हमें दे रखा है कि एक cyclotron oscillator है जिसकी फ्रीक्वेंसी 10 मेगाहर्ट्ज दे रखी है। अब ये अब हमें ये फाइंड करना है कि उसका magnetic field कितना होगा cyclotron का। पहला तो ये चीज़ दे रखी है। दूसरा दे रखा है कि अगर उसकी रेडियस 60 सेंटीमीटर है तो जब वो निकलेगा तब उसकी kinetic energy कितनी होगी। अब हम इसका फर्स्ट पार्ट सोल्व करते हैं। फर्स्ट पार्ट में दे रखा है cyclotron की फ्रीक्वेंसी 10 मेगाहर्ट्ज है, तो अगर cyclotron की फ्रीक्वेंसी 10 मेगाहर्ट्ज है तो जो उसमें proton जो रोटेट कर रहा है उसके रिवोल्यूशन की फ्रीक्वेंसी भी 10 मेगाहर्ट्ज होनी चाहिए। तो हम क्या करेंगे, फ्रीक्वेंसी को इक्वल कर देंगे। अब हम है ना सबसे पहले इसमें जो पार्टिकल जो रोटेट कर रहा है, एक्सेलरेटिंग जो proton है, उसकी फ्रीक्वेंसी निकालते हैं। हमारे को पता है कि omega equals to Q B by M होता है, और हम ओमेगा को हम लिख सकते हैं two pi F equals to Q B by M. अब हमें पता है कि ये उस proton की फ्रीक्वेंसी है। हमें इस proton की फ्रीक्वेंसी इस proton की रिवोल्यूशन की फ्रीक्वेंसी को oscillator की फ्रीक्वेंसी से मैच करना है। तो हमारे पास जो proton की फ्रीक्वेंसी हो जाएगी वो हो जाएगी two pi ten into ten to the power six. ये proton की फ्रीक्वेंसी होगी और यही oscillator की फ्रीक्वेंसी होगी। Q B by M, Q था one point six into ten to the power minus nineteen into magnetic field हमको निकालना है अपॉन मास, वो दे रखा है one point six seven into ten to the power minus twenty seven. तो यहाँ से हमारे पास जो magnetic field होगा वो आएगा point six seven unit tesla. अब हमें दूसरे सेकंड पार्ट में दे रखा है कि अगर इसका रेडियस, जो डीज का रेडियस है वो 60 सेंटीमीटर है तो kinetic energy कितनी होगी। अब kinetic energy हम इसे फाइंड करेंगे कि ये cyclotron है। अब हमें है ना, जब है ना वो यहाँ से रोटेट करना शुरू करेगा तो उसकी वेलोसिटी इंक्रीज होती जाएगी। उसकी वेलोसिटी रेडियस पर डिपेंडेंट है cyclotron के। तो हमें magnetic field की वजह से वो एक सर्कुलर मोशन में मूव कर रहा होगा, निकलने से जस्ट पहले वो एक सर्कुलर मोशन पजेस कर रहा होगा। तो हम उस पॉइंट पे निकलने से जस्ट पहले R equals to M V by Q भी लगा सकते हैं।
यहाँ से हमारे पास वेलोसिटी आ जाएगी R Q B by M. अब हम इस वेलोसिटी को kinetic energy के फॉर्मूले में यूज करने होंगे। kinetic energy क्या होती है? Simply half M V square. तो यहाँ वैल्यू पुट कर देंगे half M V square. V क्या है? R Q B by M का होल स्क्वायर। तो ये हो जाएगा half one by M R Q B का होल स्क्वायर। तो जब हम इसमें वैल्यूज पुट करेंगे तो ये हो जाएगा रेडियस पॉइंट सिक्स, 60cm दे तो पॉइंट सिक्स, क्यू था one point six into ten to the power minus nineteen, और जो magnetic field दे रखा वो पॉइंट सिक्स सेवन हमने अभी फाइंड किया था, इसमें स्क्वायर अपॉन टू, मास था one point six seven into ten to the power minus twenty seven, ten to the power minus twenty seven. तो ये आ गया हमारी kinetic energy. इसको सोल्व करेंगे तो हमारे पास फाइनली जो रिजल्ट आएगा वो आएगा one point two into ten to the power minus twelve joule. अब हमें क्वेश्चन में पूछा है कि kinetic energy in mega electron volt, तो हम इसको क्या करेंगे, उसमें कन्वर्ट कर देंगे। तो उसके लिए क्या करेंगे, one point two into ten to the power minus twelve joule. अब इसको मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट में कन्वर्ट करेंगे तो ये हो गया ten to the power six, ये मेगा में कन्वर्ट हो जाएगा। अब इसको इलेक्ट्रॉन वोल्ट में कन्वर्ट करना यूनिट को, तो इसको करेंगे one point six into ten to the power minus nineteen. अभी यहाँ पे इसको कैंसिल करेंगे, यहाँ ये हो जाएगा, यहाँ से ये कैंसिल हो जाएगा, यहाँ से वो कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ बच जाएगा ten to the power minus seven. ये यहाँ से यहाँ कैंसिल होगा तो फाइनली यहाँ पे एक ये आ जाएगा। तो जब इसको सोल्व करेंगे तो हमारा आंसर नियरली हो जाएगा सेवन पॉइंट फाइव और हमारी यूनिट हो जाएगी मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।